नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel NALANDA SUCCESS CONCEPT में। आज हम जो करेंट अफेयर रिलेटेड जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करेंगे and this is related to current affair of the date of second and third November. बिना देर करते हुए दोस्तों हम देख लेते हैं अपने पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि इंडिया कैम 2022 सम्मेलन का मेजबान शहर कौन सा है? तो इंडिया कैम 2022 का मेजबान शहर है दोस्तों दिल्ली। और दिल्ली के प्रगति मैदान में, कहाँ पर? दिल्ली के प्रगति मैदान में इसका जो होगा इनॉग्रेशन होगा दोस्तों, ठीक है। और इसी के साथ साथ बता दें कि अभी जो पेट्रोकेमिकल मिनिस्ट्री किसके पास है, कौन है हमारे मंत्री, केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री जो हैं वो हैं मनसुख मंडाविया जी। कौन है? मनसुख मंडाविया। में भी ये <clears throat> क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए दोस्तों, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में क्वेश्चन बनते कैसे हैं करंट से, maybe it not be asking directly question from the current news, but उसके आसपास के उसके सराउंडिंग्स से जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो पूछ सकता है। जैसे कि अभी पेट्रोकेमिकल यानी कि जो तुम्हारे केंद्रीय रसायन और उर्वरक मंत्री कौन हैं ऐसे करके पूछा तो मनसुख मंडाविया जी हैं। और इन्हीं ने इस इंडिया कैम्प 2022 का क्या किया, उद्घाटन किया। कहाँ हुआ है दोस्तों? दिल्ली के प्रगति मैदान में, ठीक है। चलिए दोस्तों, दूसरा जो क्वेश्चन है वो है रंजन गांव, जहां green field electronics manufacturing cluster स्थापित किया गया है। ये किस राज्य में है दोस्तों? तो ये है महाराष्ट्र राज्य में। कहाँ है? महाराष्ट्र राज्य में। इसी के साथ साथ दोस्तों ग्रीन फील्ड जो क्लस्टर हैं वो इसके साथ साथ और भी शहरों में हैं। उनमें एक तो नोएडा में है, ठीक है दोस्तों, नोएडा के साथ साथ आपका तिरुपति में है, कर्नाटका में है, एक तिरुपति में है, एक कर्नाटका में है, और इसके साथ साथ तमिलनाडु में है, ठीक है, तमिलनाडु में है। और ये एक तरीके से पांचवा क्लस्टर है जो मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर है जो महाराष्ट्र के रंजन गांव में लगाया गया है। और इसके लिए जो आवंटित, आवंटित लागत है वो है 492 करोड़ रुपए दोस्तों। कितना? 492 करोड़, नियर अबाउट 492 है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब हम स्विच करते हैं अगले, अपने अगले क्वेश्चन पर दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन हमारा है राष्ट्रीय एकता दिवस यानी कि नेशनल यूनिटी डे किस नेता की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? दोस्तों देखिए, <clears throat> स्टैचू ऑफ यूनिटी किसके, आ, किसका है? वो है सरदार वल्लभ भाई पटेल का, ठीक है। Statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel का है, तो ये राष्ट्रीय एकता दिवस भी जो है यानी कि नेशनल यूनिटी डे जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के जयंती के उपलक्ष्य में ही मनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। अब आपने देखा होगा कि हर जगह जहाँ पे यूनिटी शब्द आता है वहाँ पे पटेल जी का नाम आता है। वाई ऐसा होता क्यों है दोस्तों? ऐसा इसलिए होता है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जब हमारे स्वतंत्र भारत के गृह मंत्री बने तो उन्होंने लगभग 550, कितने दोस्तों, लगभग 550 प्लस यानी कि इससे ज़्यादा रियासतों का एकीकरण किया था। इन रियासतों के एकीकरण में पटेल जी का सबसे अहम योगदान था, इसलिए इनको, इनको यूनिटी के नाम पर जाना जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलिए देख लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई ने अपने पायलट चरण में किस प्रकार की central bank digital currency launch की है दोस्तों? आरबीआई ने पायलट यानी कि शुरुआती दौर पर central bank digital currency launch की है एक, ठीक है, तो वो की है थोक बिक्री के लिए। ठीक है दोस्तों, और इसको हम ई रूपी, ठीक है, ई रूपी डब्लू से डिनोट भी कर सकते हैं। डब्लू मतलब होलसेल, ठीक है ना, किसके लिए? होलसेल यानी कि थोक बिक्री के लिए। और इन बिक्री के लिए जो नौ बैंकों का नाम नामित किया गया है, कहाँ, कितने बैंक? नाइन बैंक्स, नाइन बैंक्स का नाम नामित, नामित किया गया है। और इन नाइन बैंक्स में दोस्तों हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, यूनियन बैंक है, आईसीआईसीआईसीआई है और कोटक है एंड आईडीएफसी बैंक है, येस बैंक है एंड एचएसबीसी बैंक है। ये नौ बैंक के जो हैं दोस्तों उनको नामित किया गया है इस पायलट चरण के, के द्वारा जो started central bank digital currency launch की है उसके लिए। चलिए दोस्तों अपना अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों है हमारा, किस देश ने अपने अंतरिक्ष स्टेशन के लिए मेंगटियन नामक लैब मॉड्यूल लॉन्च किया है? दोस्तों ये किया है चाइना ने। किसने किया है? चाइना ने दोस्तों। ठीक है, चाइना ने अपना एक अंतरिक्ष स्टेशन जो है वो एल ई ओ, ठीक है ना, एल ई ओ में स्थापित किया गया है। एल ई ओ लोअर ऑर्बिट में स्थापित करा है यहाँ पे, और ये पूरे विश्व का सेकेंड नंबर का एक अंतरिक्ष स्टेशन है। इससे पहले दोस्तों जो नासा का था, नासा का जो था वो एक अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित था एल ई ओ में, जिसका नाम है I S C, international space station. ठीक है ना। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो है, एक मिनट, अगला क्वेश्चन जो है वो है कर्नाटका को लेकर। कर्नाटका, केरल, आंध्र प्रदेश सहित सात राज्य किस दिन अपना स्थापना दिवस मनाते हैं? दोस्तों देखिए, कर्नाटका का, केरल का एंड आंध्र प्रदेश का, इनका जो स्थापना दिवस है वो एक नवंबर को मनाया जाता है। इन्हीं के साथ साथ जो है सात राज्यों, सात राज्य और भी हैं जिनका स्थापना दिवस इसी दिन मनाया जाता है दोस्तों। देख लेते हैं कौन कौन है। तो इनमें एक तो छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश हो गया दोस्तों, ठीक है ना, मध्य प्रदेश के साथ पंजाब हो गया, पंजाब एंड हरियाणा, हरियाणा भी हो गया, और हरियाणा के साथ साथ कर्नाटक, केरल और आंध्र प्रदेश। कौन सा? कर्नाटक, केरल एंड आंध्र प्रदेश, इनका भी स्थापना दिवस जो है दोस्तों वो एक नवंबर को मनाया जाता है। इन्हीं के साथ साथ अगर देखें तो <clears throat> दो यूनियन टेरिटरीज भी हैं जिनका स्थापना दिवस कौन सा है दोस्तों, एक नवंबर है, और वो यूनियन टेरिटरीज हैं चंडीगढ़, लक्षद्वीप, चंडीगढ़ एंड लक्षद्वीप। दोस्तों ये दो नहीं तीन है, एक लक्षद्वीप के साथ साथ पुडुचेरी भी है, पुडुचेरी। इन तीनों का जो स्थापना दिवस है वो एक नवंबर ही है। और आपको एक साथ बता भी दें कि पौंडीचेरी जो है वो एक यूटी एक जगह पे स्थित नहीं है, पौंडीचेरी तीन जगह, कराईकल, माहे और पौंडीचेरी, इस तरीके से तीन जगह पे छोटे छोटे स्थान है, छोटे छोटे क्षेत्र हैं जिनको मिलाकर हम पौंडीचेरी नाम देते हैं। ठीक है दोस्तों। And the next question is Mangarh Dham की गौरव गाथा कार्यक्रम की मेजबानी किस राज्य ने की है? तो दोस्तों ये मेजबानी की है राजस्थान ने। मानगढ़ के बारे में अब हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि जो मानगढ़ दोस्तों है, ये जो मानगढ़ है ये साझी विरासत है तीन राज्यों की। वो कौन से कौन से तीन राज्य हैं? एक तो मध्य प्रदेश है, एक राजस्थान है और एक गुजरात है। तो इन राज्यों की ये साझी विरासत है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें क्या है, अब मानगढ़ धाम की गौरव गाथा क्या है, क्या कार्यक्रम है, इसके अंतर्गत क्या होगा दोस्तों, जो हमारी स्वतंत्रता संग्राम में बहुत से शहीद ऐसे हैं जो गुमनाम हैं, ठीक है ना, जिनको अभी तक पहचान नहीं मिल पाई है, तो उन गुमनाम आदिवासी नायकों और स्वतंत्रता संग्राम के शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए इस कार्यक्रम को किया जाता है दोस्तों। इसी के साथ साथ बता दें कि <clears throat> फिफ्टींथ ऑफ नवंबर, पंद्रह नवंबर जो है वो बिरसा मुंडा जी की क्या है, जन्मदिन है, जयंती है, बिरसा मुंडा की जन्मदिन और जयंती है, ठीक है ना। तो बिरसा मुंडा के जयंती के अवसर पर जनजाति गौरव दिवस मनाया जाएगा। पंद्रह नवंबर को क्या मनाया जाएगा? जनजाति गौरव दिवस, ठीक है ना दोस्तों। ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया है, जनजाति गौरव दिवस किस दिन मनाया जाता है पूछ सकते हैं। तो जनजाति गौरव दिवस दोस्तों बिरसा मुंडा के जयंती के अवसर पर मनाया जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो दोस्तों है नागरिकता अधिनियम, जिसके तहत तीन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता दी जाएगी।
तो ये जो नागरिकता अधिनियम है ये कौन सा है, कौन सा एक्ट है, तो ये किस एक्ट में बदलाव किया गया था दोस्तों? Citizenship act 1955, citizenship act 1955 में बदलाव करके सर्वप्रथम हमने कहा था कि पाकिस्तान की जो माइनॉरिटीज़ हैं, माइनॉरिटीज़ मतलब कि अदर देन, अदर देन मुस्लिम्स, क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान हो गया या बांग्लादेश हो गया, अभी जो रिसेंट में जो है उसमें तीन देशों के अल्पसंख्यकों के लिए बोल दिया गया, और ये तीन देश जो हैं वो पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है और बांग्लादेश है। इनके, इन देशों में जो माइनॉरिटीज़ लाइक क्रिश्चियन हो गए, ठीक है ना, और तुम्हारे पारसी हो गए, ठीक है, हिंदू हो गए, ठीक है, सिख हो गए, इन सबको जो है नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत हमारे भारत की नागरिकता दी जाएगी, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन जो है वो है भारत ने किस देश के साथ आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? It means economic cooperation and trade agreement पर किस देश के साथ समझौता किया है? और ये दोस्तों समझौता किया है ऑस्ट्रेलिया के साथ। किसके साथ? ऑस्ट्रेलिया के साथ। अब ये क्या होता है ECTA? Economic, economic cooperation and trade agreement दोस्तों एक तरीके से एक ऐसा एग्रीमेंट होता है जब हम इसका जो यूज होता है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट में होता है। किसमें होता है? इंपोर्ट एक्सपोर्ट में। इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जो कस्टम ड्यूटीज़ लगती हैं, जो ड्यूटीज़ यानी कि टैक्स लगता है, उस टैक्स में हम थोड़ा कटौती या रिलैक्सेशन देते हैं ऐसे देशों को जो जिनके साथ हमारा ECTA हो जाता है, यानी कि economic cooperation and trade agreement हो जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो है ऑपरेशन विजिलेंट स्टॉर्म अमेरिका और किस देश के बीच का एक रक्षा अभ्यास है? दोस्तों ये है दक्षिण कोरिया और यूएसए के बीच का एक रक्षा अभ्यास। इस ऑपरेशन विजिलेंट स्टॉर्म का जो विरोध किया था वो नॉर्थ कोरिया ने किया था। नॉर्थ कोरिया ने इस अभ्यास का विरोध किया था। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ ये सेशन को हम वाइंड अप करते हैं। अगर हमारे द्वारा प्रोवाइड जो current affair related most important question से आपको लाभ मिलता है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले सेशन में।